Hello students, study medium channel में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में मैं कंप्लीट बात करूंगा ruhs bsc nursing entrance exam का कट ऑफ क्या रहने वाला है, SMS college की कट ऑफ क्या रहती है, गवर्नमेंट कॉलेज की क्या रहती है, प्राइवेट की क्या रहती है, ठीक है, कितने मार्क्स लाने पे गवर्नमेंट मिलती है, कितने मार्क्स पे प्राइवेट मिलती है, आपको पूरी जानकारी मिलेगी। तो वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा और पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे नंबर वन पे जो कॉलेज आता है हमारा वो है SMS college, और सभी स्टूडेंट्स इसी कॉलेज के लिए फ़ाइट करते हैं, आप सभी को पता होगा, इसलिए इस कॉलेज का कट ऑफ सबसे ज़्यादा जाता है, इस कॉलेज में सबसे ज़्यादा कट ऑफ जाती है। ओके, तो मैं आपको SMS का एक्सपेक्टेड कट ऑफ बता देता हूँ इस साल का क्या रहने वाला है। ओके, अगर आप जनरल से बिलोंग्स करते हो तो जनरल में यहाँ पे कट ऑफ जाने वाली है 85 प्लस, ठीक है। ये कट ऑफ जो है ना 85 प्लस, मतलब अगर आप जनरल से हो और SMS में सीट चाहिए तो आपको 85 मिनिमम लानी पड़ेगी, इससे प्लस ही, लेकिन इससे कम नहीं चलेगा। ओके, जनरल के लिए। ओबीसी के लिए यहाँ पे क्या जाती है, तो ओबीसी का यहाँ पे जाती है 83 प्लस, ठीक है, 83 प्लस। SMS में सबसे ज़्यादा फाइट होता है, मैं पहले बता दूँ, ठीक है। E W S, E W S के लिए SMS में कितना जाती है, तो यहाँ पे जाती है 82 प्लस। ओके, इस साल का मैं बता रहा हूँ, ये सेफ स्कोर है। M B S, M B C में कितनी जाएगी, तो एम बी सी में यहाँ पे जाएगी 80 प्लस, ठीक है, एम बी सी में 80 प्लस जाने वाली है। उसके बाद यहाँ पे जो हमारा एससी और एसटी कैटेगरी है, ठीक है, इसमें ज़्यादा अंतर नहीं रहता है। तो मैं एससी का बता दूं, एससी का इसमें जाने वाला है ऑलमोस्ट 77 प्लस, ठीक है, और एसटी का इसमें जाने वाला है, एसटी का इसमें, एसटी का इसमें जाने वाला है 76 प्लस, ठीक है। इस तरह आपका कटअप जाने वाला है SMS का सबसे हाई कटअप जाता है। पीएच में अगर आप देखोगे तो पीएच में भी करीब सिक्सटी एट, सिक्सटी सेवन तक चली जाता है, पीएच का भी कटअप जाता है। ओके, तो SMS का सबसे हाई कटअप जाता है। ओके, अब मैं आपको बता देता हूँ SMS छोड़ के बाकी जितने भी कॉलेजेस हैं जिसको हम लोग RUHS के नाम से जानते हैं, तो RUHS का कटऑफ क्या रहने वाला है, ठीक है, RUHS का कटऑफ क्या रहने वाला है। तो जनरल के लिए अगर आप RUHS से फाइट करो, मतलब इसमें कोई मेंशन नहीं है कि जयपुर, कोटा, चूरू, ऐसा कुछ नहीं है। मिनिमम मैं आपको मार्क्स बताऊंगा कि कहीं भी आपको सीट मिलेगी गवर्नमेंट में, वो मैं मार्क्स बता रहा हूँ, ठीक है। अगर आप यहाँ पे डिमांड करोगे कि मुझे जयपुर वाला चाहिए, मुझे कोटा वाला चाहिए, तो फिर इससे ज़्यादा भी मार्क्स जाने के चांसेस है। ओके, तो मैं आपको मिनिमम बता देता हूँ, कहीं ना कहीं आपको गवर्नमेंट मिल जाएगी अगर आप इतना मार्क्स लाते हो तो, ठीक है। तो RUHS में अगर आप जनरल से हो, यूआर कैंडिडेट हो, तो आपको मिनिमम लानी पड़ेगी 65, ठीक है, मिनिमम लानी पड़ेगी 65, और ये 65 टू 68 तक जा सकता है, ठीक है, 65 टू 68 तक। ये 8 जो है ना 68, ये मैक्सिमम नहीं है, ये मिनिमम का ही रेंज मैं बता रहा हूँ। मिनिमम 65 टू 68 के बीच में आपका होना चाहिए जनरल के लिए। ओबीसी के लिए आपको कोई भी गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए ओबीसी में, तो आपको कम से कम 62 से 65 चाहिए, ठीक है, 62 से 65 होना चाहिए, तभी आपको ओबीसी से कोई भी गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है। ईडब्ल्यूएस की बात कर लेते हैं, तो ईडब्ल्यूएस में अगर आपको गवर्नमेंट सीट चाहिए तो इसमें आपको कम से कम 61 से 64 के बीच लाना पड़ेगा, ओके। चलिए एमबीसी की बात कर लेते हैं। एमबीसी से अगर आप बिलोंग्स करते हो तो आपको मिनिमम 60 तो लाना ही पड़ेगा, ठीक है, 60 टू 63। ये आपको मैं एक रेंज बता रहा हूँ, मिनिमम मार्क्स का ही रेंज है, मैक्सिमम इससे ज़्यादा हो तो बेटर है, ओके। अब बात कर लेते हैं एससी। एससी में थोड़ा आपको कम देखने को मिल जाएगा, एससी में आपको देखने को मिल जाएगा 55, ठीक है, 55 टू 59 के बीच अगर आप लाते हो तो एससी से कवर हो जाएगा सीट। और एसटी कैटेगरी के लिए मैं आपको बता दूं, एसटी के लिए ये 50 जाएगा, सबसे कम मार्क्स एसटी के लिए आपको देखने को मिलेगा 50 टू 54, ठीक है। तो इतना अगर आप रेंज में ला रहे हो, इस रेंज में अगर आप मार्क्स ला रहे हो तो आपको कहीं ना कहीं कोई ना कोई गवर्नमेंट सीट कंफर्म मिलेगी फर्स्ट राउंड में, ठीक है। ये मैं आपको रेंज में बता दिया हूँ, इतना मार्क्स आपको चाहिए चाहिए। अब बात कर लेते हैं इससे कम वालों का क्या होगा। तो इससे कम वालों का क्या होगा, तो अगर इससे आपका कम मार्क्स आ रहा, थोड़ा भी कम आ रहा, तो कोई दिक्कत नहीं, आपके लिए प्राइवेट कॉलेज की व्यवस्था भी है, ठीक है, प्राइवेट कॉलेज की व्यवस्था भी है, ओके। और दूसरा, आपके लिए सेकेंड राउंड काउंसलिंग की भी व्यवस्था है और मॉपअप राउंड काउंसलिंग की व्यवस्था है। तो अगर आपका इससे मार्क्स कम आ रहा है और अगर आप चाहते हो फर्स्ट काउंसलिंग में ही एडमिशन लूँ, तो आप प्राइवेट फिल कर देना। और अगर आप प्राइवेट में लेना नहीं चाहते हो, फाइनेंशियली वीक हो, तो आप वेट कर सकते हो लास्ट राउंड तक। मान लो मैंने कटअप बताया 55 और अगर आपका 50 है तो आप लास्ट राउंड तक वेट करोगे तो शायद आपको गवर्नमेंट कहीं ना कहीं मिल जाए। लेकिन अगर आपका मार्क्स और भी कम है, 42 है, 43 है, तो आपको वेट करने से बेटर है प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले लो। तो प्राइवेट कॉलेज की जो कट ऑफ होती है वो क्या रहने वाली है, तो प्राइवेट कॉलेज की मैं आपको बता दूँ, you are O B C अगर आप हो, ठीक है, तो 44 तक अगर आपका मार्क्स है, 44 तक, तो आराम से आपको मिल जाएगा प्राइवेट कॉलेज, ठीक है। और अगर आप एस सी, और एसटी कैटेगरी से हो, ठीक है, एससी और एसटी कैटेगरी से हो, तो आपका मिनिमम 40 मार्क्स है तो आपको मिल जाएगा। ये मैं आपको फर्स्ट काउंसलिंग की बात कर रहा हूँ, ठीक है, फर्स्ट काउंसलिंग में, और इससे ज़्यादा वेरी नहीं होगा। अगर इतना मार्क्स आ रहा है तो आपको फर्स्ट काउंसलिंग में मिल जाएगा, और इससे भी कम है तो आपको वेट करना पड़ सकता है, जब पूरा काउंसलिंग कंप्लीट हो जाएगा फिर आपको ओपनली या फिर मॉपअपली आपको मिल जाएगा प्राइवेट कॉलेज में सीट। ओके, तो I hope आप सभी को समझ में आ गया होगा कट ऑफ का कुछ इस तरह से एक्सपेक्टेड इस साल रहने वाला है। ओके, काउंसलिंग बहुत जल्द होने वाली, कैसे काउंसलिंग करनी है मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा, डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए सारा डिटेल्स आपको इस चैनल में मिलेगा। तो चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लो। वीडियो अगर पसंद है तो लाइक कीजिएगा, सभी के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।